अमेरिकी सांसद Rich McCormick ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर भारत के प्रधानमंत्री बनेंगे। नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari media. News agency PTI के दिए इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि modi काफी लोकप्रिय नेता हैं, आने वाले लोकसभा चुनाव में उनकी पार्टी जीतेगी। मैं भारत आया था, modi के साथ लंच किया था। पार्टी के सदस्यों में उनकी लोकप्रियता देखते हुए अगर कोई नेता 70% लोकप्रिय है तो वह modi है। Rich McCormick ने कहा कि अर्थव्यवस्था, विकास, सभी लोगों के प्रति गुडविल पर उनके नजरिया काबिले तारीफ है। दुनिया भर में प्रवासी भारतीयों के बीच भी वो काफी पसंद किए जाते हैं। ये भारत को देखने का दूसरा अच्छा नजरिया बदलते हैं। भारत के रणनीतिक संबंध और ग्लोबल अर्थव्यवस्था पर उनका सकारात्मक प्रभाव पड़ा है। मैककोर्मिक ने कहा है कि भारत आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ रहा है। modi के नेतृत्व में भारत की अर्थव्यवस्था हर साल 6 से 8% तक बढ़ रही है। अन्य देशों के साथ काम करने की उनकी इच्छा की तारीफ होनी चाहिए। उनकी लीडरशिप में भारत बेहद ईमानदार नजर आता है। वो टेक्नोलॉजी चुराना नहीं बल्कि शेयर करने पर सहमति जताते हैं। वो भरोसा दिलाते हैं जिससे टेक्नोलॉजी शेयर करना आसान हो जाता है। पिछले साल अमेरिका ने भारत में धार्मिक स्वतंत्रता की तारीफ की थी। कहा था कि भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र और कई धर्मों वाला देश है। दरअसल अमेरिका से पूछा गया था कि विशेष चिंताओं वाले देश की सूची में भारत को क्यों नहीं डाला गया। इसका जवाब देते हुए अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट के तत्कालीन प्रवक्ता नीड पैलेस ने कहा था कि भारत तमाम धर्मों का देश है और भारत को विशेष चिंताओं वाले देश या स्पेशल वॉच लिस्ट में नहीं डाला जा सकता। बाइडेन प्रशासन सभी लोगों की धार्मिक आजादी की सुरक्षा करने के लिए भारत की प्रतिबद्धता को प्रोत्साहित करता है। चीन की मीडिया ने भारत की खुलकर तारीफ करते हुए यह भी कहा था कि भारत ताकतवर देश बताया गया है। सरकारी मीडिया ग्लोबल टाइम्स का कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत की आर्थिक और विदेशी नीति में सकारात्मक बदलाव हुआ है। वो तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the nagari media के साथ। धन्यवाद।